नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तोषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa के पूरी टीम की तरफ से। हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी, चल रहा है छत्तीसगढ़ बोर्ड एग्जाम सीरीज और यदि आप हमारे एप्लीकेशन में आकर जो है उसे इंस्टॉल करते हैं तो आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से हमारी ये वीडियोस मिल जाएंगी। इसके अलावा यदि आप जो है ये वीडियोस यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आपको कर लेना चाहिए इस चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि आपकी परीक्षा की पूरी तैयारी की जिम्मेदारी अब है हमारी। तो जुड़ जाएं Abhipsa की टीम की तरफ से, टीम की तरफ, और आप देखेंगे कि आपकी 10वीं और बोर्ड की पूरी परीक्षा की तैयारी हम करवा देंगे। तो इस सिलसिले में हम लोगों ने एसी यानी कि अल्टरनेटिंग करंट, प्रत्यावर्ती धारा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में हम न्यूमेरिकल एक्सरसाइज कर रहे थे। न्यूमेरिकल एक्सरसाइज मतलब आंकिक प्रश्न, और यहाँ पर हम लोगों ने एक प्रश्न देखा था कि अधिकतम धारा, प्रत्यावर्ती धारा और उसके लिए जो है हम लोगों को मान निकालना था, हम लोगों ने सूत्र देखा। इसके बाद में हम लोग देख रहे थे कि किस प्रकार से हम इंपिडेंस यानी कि प्रतिबाधा निकालने का सूत्र डिस्कस कर चुके हैं। इसी सिलसिले में अब बढ़ेंगे हम अपने अगले प्रश्न की ओर, और यहाँ देखिए कि प्रत्यावर्ती धारा में शिखर का मान मतलब आई नॉट की वैल्यू दे दी गई है और ये है टू रूट टू एम्पियर, और इसके बाद में आपसे I R M S पूछा गया है। आप जो है दोबारा थोड़ा दिमाग पर जोर लगाएं और सूत्र जो है याद करें तो आपको सूत्र याद आएगा कि I R M S की वैल्यू होती है, I R M S की वैल्यू होती है आई नोट, आई नॉट बटा रूट टू। और यहाँ पर जो है हम अगर सूत्र में आ, मान डालेंगे तो दो वर्गमूल दो बटा वर्गमूल दो, ये दो दोनों कट जाएगा और हमारे पास में आ जाएगा दो एम्पियर का आर एम एस वैल्यू। तो इस तरीके से जो है ये प्रश्न भी 2011 में पूछा गया था और हम लोगों ने 2015 में भी ये प्रश्न पूछा गया है, तो हम लोगों ने इसका सक्सेसफुल आंसर दे दिया। आगे बढ़ेंगे और अब जो है यहाँ पर से पूछा क्या जा रहा है, देखिए किसी ट्रांसफार्मर की प्राथमिक एवं द्वितीयक कुंडली में फेरों का अनुपात बीस अनुपात एक है। तो हम लोगों को पता चल गया कि एन एस बटा एन एन पी यानी कि सेकेंडरी कॉइल और प्राइमरी कॉइल में जो है जो अनुपात है वो बीस बटा एक का है। अब हमसे पूछा जा रहा है कि अगर इसे 200 वोल्ट विभव में प्रयोग किया गया हो, यानी कि वी एस जो है इसका मान अगर 200 वोल्ट हो, तो जो है फिर हमसे पूछा गया है कि द्वितीय कुंडली में प्राप्त विभव कितना होगा, मतलब वी आई के बारे में पूछा गया है। अब यहाँ पर जो है हम क्या देखते हैं, हम यहाँ पर ये देखते हैं कि थोड़ा सा ट्रांसफार्मर के बारे में बात कर लें, क्योंकि हम लोगों ने फास्ट ट्रैक रिवीजन नहीं किया है, इसलिए जो है हम ट्रांसफार्मर की बात यहीं करेंगे। एक ट्रांसफार्मर एक ऐसी युक्ति है जहां पर हमारे पास में एक प्राथमिक कुंडली होती है जिसे हम स्रोत से जोड़ देते हैं और इसे हम प्राथमिक स्रोत कहते हैं। अब इस कुंडली के साथ साथ जो है हमारे पास में एक द्वितीय कुंडली होती है और ये द्वितीय कुंडली जो है इस प्रकार से हम लोगों ने ले ली, जिसके आसपास जो है हम क्या करेंगे, आउटपुट लेंगे। ठीक है, अब जो है यहाँ पर क्या होता है कि इनकी चुंबकशीलता को एक दूसरे से, यानी कि इनमें जो फ्लक्स में अंतर आ रहा है उसको एक दूसरे से जोड़ने के लिए हम यहाँ पर सॉफ्ट आयरन कोर यानी कि कच्चे लोहे का एक क्रोड लगा देते हैं। और ये क्रोड से क्या होता है कि जब यहाँ पर जो है विद्युत धारा में परिवर्तन होता है तो विद्युत धारा में परिवर्तन के कारण इस कुंडली से प्रतिबद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है। यह फ्लक्स में परिवर्तन नर्म लोहे के जो है इस क्रोड के द्वारा द्वितीय कुंडली तक पहुंचा दिया जाता है। और यहाँ पर क्योंकि जो है म्यूचुअल इंडक्टेंस होता है, मतलब ये कि अन्योन्य प्रेरण के कारण जो है यहाँ पर भी इसके चुंबकीय फ्लक्स में विरोध, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के विरोध के लिए विद्युत धारा उत्पन्न होती है विपरीत दिशा में। और यहाँ पर हमको द्वितीय करंट I to दिखाई देता है, जबकि यहाँ पर प्राथमिक करंट I one होता है। या हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर यदि प्रारंभिक यानी प्राथमिक जो है विद्युत विभव विद्युत वाहक बल E one होगा तो यहाँ पर हमको द्वितीयक विद्युत वाहक बल E two दिखाई देगा। अब यहाँ पर जो है हम लोगों को और क्या चीज़ें पता है, हमको पता है कि हमको पता है कि चुंबकीय फ्लक्स जो है वो किस बात पर जो है, किस चुंबकीय फ्लक्स का परिभाषा है I बराबर एन बी ए, और यहाँ पर जो है चुंबकीय फ्लक्स जो है समानुपाती है किसका, फेरों की संख्या के, तो इसलिए जो है हमारे पास में सूत्र हो गया एन वन बटा एन टू या एन प्राइमरी सेकेंडरी बटा एन, चलिए इसको थोड़ा मिटा लेते हैं, एन सेकेंडरी बटा एन प्राइमरी, और ये बराबर हो जाता है वी सेकेंडरी बटा वी प्राइमरी. और इस सूत्र की सहायता से जो है हम इस विद्युत वाहक बल के बारे में पता कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमको पता है कि सेकेंडरी में जो है दो सौ, 200 वोल्ट का जो है करंट, मतलब वो 200 वोल्ट जो है हमको करंट दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ये जो है फेरों की संख्या का अनुपात बीस अनुपात एक है और हमको यहाँ पर निकालना है प्राइमरी वोल्टेज। तो अब हम क्या करेंगे, इसको इधर ले आएंगे, ये वहाँ चला जाएगा वी प्राइमरी, तो वी प्राइमरी का मान पता चल जाएगा, ये हो जाएगा 200 बटा 20 और यहाँ पर जो है मान हो जाता है वी प्राइमरी का 10 वोल्ट। तो इस तरीके से इस प्रश्न का भी हम लोगों ने सक्सेसफुली उत्तर दे दिया है और ये प्रश्न पूछा गया था 2011 में। आगे बढ़ेंगे, और आगे देखिए कि घरेलू प्रत्यावर्ती विभव का मान 220 वोल्ट होता है, इसका अधिकतम मान क्या हो सकता है। तो जिस तरीके से हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा था कि I R M S का मान कितना होता है, आई नॉट आई नॉट बटा वर्गमूल दो। यदि हम दोनों ओर जो है प्रतिरोध का गुणा कर दें तो हमको क्या मिलेगा, यहाँ पर हो जाएगा वी आर एम एस और इसका मान हो जाएगा वी नॉट बटा वर्गमूल दो। अब इस तरीके से यहाँ पर हमको प्रत्यावर्ती विभव का मान 220 वोल्ट दिया हुआ है, वो आर एम एस की वैल्यू है, और यहाँ पर 220 और ये देखिए वर्गमूल दो यहाँ पर आकर गुणा हो जाएगा, तो हमको जो है इसके शिखर मान की जानकारी हो जाएगी। और ये जो है देखिए ये, ये होता है 200 गुणा एक दशमलव चार एक, और इस तरीके से ये करीबन तीन दशमलव नहीं तीन सौ ग्यारह, तीन सौ ग्यारह दशमलव आठ इसके आसपास जो है आप गुणा करेंगे आपको उत्तर मिल जाएगा। तो 311.8 के आसपास जो है हमको यहाँ पर शिखर मान प्राप्त होता है जो कि वोल्टेज में है। अब अगला प्रश्न देखेंगे तो अगला प्रश्न कहता है कि यदि प्रत्यावर्ती वोल्टता का समीकरण ये है तो वोल्टा, वोल्टता का वर्ग माल माध्य मूल ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमको जो है प्रश्न में दिया गया है V बराबर एक सौ इकतालीस साइन पचास पाई टी। अच्छा, और हमारे पास में एक आ, साधारण सूत्र है और वो कहता है V बराबर V बराबर V naught sine omega T. तो अगर आप यहाँ पर से देखना चाहें तो आपको पता चल जाएगा कि शिखर मान जो है V naught का मान 141 वोल्ट है, जबकि जो है ओमेगा का मान कितना है, 50 पाई है। अब यहाँ से जो है हमको पता है कि V naught की वैल्यू पता चल गई हमको कितनी, 141 वोल्ट। और हमको क्या निकालना है, वी आर एम एस यानी कि वर्ग माध्य मूल मान निकालना है। तो वी आर एम एस का फार्मूला होता है वी नॉट का बटा वर्गमूल दो, और ये हो जाएगा 141 बटा वर्गमूल दो का मान होता है एक दशमलव चार एक, और इस प्रकार से हमको 100 वोल्ट का जो है आर एम एस वैल्यू मिल जाती है। ये प्रश्न पूछा गया था 2014 में और उसके बाद में 2017 में। तो इस प्रकार से जो है हम लोगों ने एक और महत्वपूर्ण कंसेप्ट सीखा। आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर जो है क्या बोल रहा है कि यहाँ पर जो है वी आर एम एस का मान दे दिया गया है। वी आर एम एस का मान है 10 वोल्ट, 10 एम्पियर, अरे पर धारा का मान है, सॉरी। तो यहाँ पर जो है हम फिर से जो है ये वी आर एम एस की बजाय हो जाएगा आई आर एम एस, और आई आर एम एस का मान हो जाता है यदि 10 एम्पियर तो हमसे शिखर मान पूछा गया होगा, और फिर से जो है सूत्र लग जाएगा आई आर एम एस बराबर आई नॉट बाई रूट टू, और इस तरीके से ये हो जाएगा 10 गुणा रूट टू बराबर आई नॉट और ये हो जाएगा दस गुणा एक दशमलव चार एक बराबर आई नॉट और ये हो गया चौदह दशमलव एक एम्पियर। ये जो है शिखर मान हमको पता चल गया। 2015 और 2017 में पूछा गया यह प्रश्न है। तो इस प्रकार से जो है जब आप जो है इस, अब आप क्या कर रहे हैं, जब आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे ज़्यादा आंकिक प्रश्न पूछे जाने वाले जो हमारे अध्याय हैं उनमें से एक अध्याय ये है जहाँ से अधिकतम आंकिक प्रश्न आपसे पूछे जा रहे हैं। और इसका मतलब ये है कि इस अध्याय से जुड़े हुए आंकिक प्रश्नों के बारे में आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ना कि जो है यहाँ पर आ, ये जो डेरिवेशन होते हैं उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए। आगे बढ़ेंगे और हम अगले वीडियो में क्या देखेंगे कि इसके बाद में कुछ डेरिवेशंस भी हैं और कुछ कंसेप्ट भी हैं जो हमें सीखने हैं इस चैप्टर से, तो वो सारी चीज़ें हम सीखते रहेंगे। जुड़े रहेंगे आप हमारे साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।